लोकसभा चुनाव के लिए सातवें चरण का प्रचार प्रसार आज समाप्त हो जाएगा और भारतीय जनता पार्टी के लिए एक अग्नि परीक्षा की तरह रहा है। हमारे साथ कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh मौजूद हैं। आज अंतिम दिन है सर, आपके जो पूरा इतने दिनों से आपने तैयारी करी है, कैसे देखते हैं, आपको क्या लगता है कि कितनी सीटें आपकी आ रही हैं?
देखिए, पहले तो सात चरणों के लंबे कार्यकाल के चुनाव में एक एक कार्यकर्ता से लेके हमारे शीर्ष नेतृत्व ने जो मेहनत की है, जिस तरीके से अपना पसीना बहाने का काम किया है, अद्भुत अलौकिक रूप से बहुत मेहनत, जबरदस्त मेहनत, उसके लिए सभी कार्यकर्ताओं को बहुत बहुत प्रणाम करता हूं, उनका अभिनंदन करता हूं, धन्यवाद ज्ञापित करता हूं। और हम समझते हैं कि तीसरी बार आदरणीय मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने का निर्णय जो देश में संभावित था वो धरातल पर उतरा है और हम प्रचंड बहुमत के साथ तीसरी बार मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाने जा रहे हैं। इसमें अब कोई शंका नहीं रह गई है और इसके लिए पूरे देश को बधाई और हमें पूरा भरोसा है कि मोदी के नेतृत्व में देश परम वैभव, परम ऊंचाइयों पर पहुंचेगा। जो भी अपेक्षाएं देशवासियों को हों उस पर खरा उतरने का काम हमारे पीएम साहब करेंगे और भारतीय जनता पार्टी वो करेगी और देश परम वैभव ऊंचाइयों पर पहुंचे, विकासशील भारत से विकसित भारत बने, अर्थव्यवस्था अपने लक्ष्य की ओर पहुंचे, ऐसी ईश्वर से भी प्रार्थना है और वो शक्ति हमारी भारतीय जनता पार्टी उसके नेतृत्व को मिले, ऐसी ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ।
मैनपुरी की सीट को लेकर कितना आश्वस्त हैं? वहां पर आपने भी एग्जाम दिया हुआ है, तो क्या लगता है कि चार जून को आपके समर्थन में वहां पर पेटियां खुलने जा रही हैं या फिर डिंपल यादव के?
देखिए, वैसे तो ईवीएम में बंद होने के बाद मैं कभी उस पर दिमाग नहीं लगाता, लेकिन जो परिस्थितियां रही हैं चुनाव वाले दिन की, जो हम लोग रहे और चुनाव के बाद भी जो सूचना मिली है उसके अनुसार इस बार वहाँ मैनपुरी पर कमल खिलने जा रहा है, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए। लेकिन अब चूंकि ईवीएम में सब कुछ कैद है तो इस पर कोई भविष्यवाणी नहीं, ईवीएम का परिणाम स्वीकार होगा और ईवीएम में अब तो परिणाम कैद ही होने वाले हैं। तेरह सीटें UTTAR Pradesh की केवल बची हैं तो, लेकिन जनता पर पूरा भरोसा है कि जनता की अगाध श्रद्धा विश्वास हम लोगों को मिला है, आशीर्वाद मिला है और उसके लिए हम कृतार्थ हैं, रेडी हैं और जनता के आभारी हैं।
अच्छा, PM Modi के मेडिटेशन को लेकर अब राजनीति शुरू हो गई है। ममता बनर्जी ने हमला किया कि जहां जाते हैं कैमरा लेकर चले जाते हैं, Akhilesh Yadav ने हमला किया, डिंपल यादव ने कहा कि घर पे भी कर सकते हैं। ये सब जो है राजनीतिक स्टंट है। हम चुनाव आयोग से इसकी शिकायत करेंगे कि जब चुनाव प्रचार खत्म हो चुका है कि क्यों वहां पर जाकर ये इस तरीके से कर रहे हैं।
देखिए, मेडिटेशन करना, अपने तरीके से आध्यात्म करना, संन्यास की तरह भूमिका में आना,
मेडिटेशन पे प्रॉब्लम नहीं है सर, कैमरा ले जाते हैं वहां पे, इससे प्रॉब्लम है विपक्ष को।
मोदी जी कभी कैमरा नहीं ले जाते। अब आप मोदी जी अगर देश और दुनिया के लिए आकर्षण हैं तो भले ही वो मीडिया हो या अन्य कोई हो, तो आकर्षण है तो उसको कौन रोक रहा है? तो कैमरे अपने अखिलेश ही अपनी तरफ खींचे, आकर्षित करें, कौन रोक रहा है उन्हें?
इनके में आकर्षण नहीं है आपको लगता है? राहुल गांधी में, Akhilesh Yadav में, MAyawati, ये सब मतलब इनको लोग पसंद नहीं करते।
नहीं, आप पसंद करते हो न करते हो वैसे अलग है, लेकिन अगर किसी के पीछे कैमरे दौड़ रहे हैं, भाग रहे हैं, जा रहे हैं, तो क्या किसी को कष्ट है? आप भी अट्रैक्शन ऐसा पैदा करो कि आपके पीछे कैमरे भागे, आप भी यही काम करो, कौन रोक रहा है आपको? ये कोई हम लोग किराए पे कैमरे नहीं ले आ रहे, आदरणीय मोदी जी कोई धोखे नहीं ले आ रहे। लेकिन अगर मोदी जी को मीडिया कवरेज मिल रहा है या दुनिया में आज देश विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता बन रहे हैं, तो इसमें पेट में दर्द का है?
मतलब लोकप्रियता से जो है वो विपक्ष जो है परेशान है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से आज माननीय प्रधानमंत्री की लोकप्रियता से पेट में दर्द है इनके, लेकिन पूरे विश्व में सबसे लोकप्रिय नेता आज मोदी जी हैं, इसकी तो खुशी होनी चाहिए।
अच्छा मंत्री जी, राज, राजा भैया से कहा जा रहा है कि बड़े नुकसान भी हैं, क्योंकि जो अनुप्रिया पटेल ने एक जंग छेड़ दी कि कुंडा, आपको लगता है इसका कोई खामियाजा आप लोगों को भुगतना पड़ेगा?
देखिए, अब कोई मतलब नहीं रह गया है। चुनाव की आज पाँच बजे प्रचार प्रसार जो होना था, पॉजिटिव नेगेटिव सब हो चुका है। अब इस पर कोई टीका टिप्पणी है वो
लेकिन राजा भैया राजा भैया ने एक बयान दिया और उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही तीसरी बार प्रधानमंत्री बनेंगे। पहले ये चर्चा चल रही थी, उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से कहा था जिसको मन हो उसको वोट दीजिए। तो क्या राजा भैया को भी आप लोग आगे चल के मंत्रिमंडल में जगह दे सकते हैं? अभी तो
दे, देखिए, एक चीज सुनिश्चित है कि राजा भैया ने जब जब पार्टी को आवश्यकता हुई है, हमेशा राजा भैया ने सहयोग करने का काम किया है। चाहे राज्यसभा का चुनाव हो, अन्य अन्य चुनाव हो, जहाँ भी पार्टी ने सहयोग रखते ही है एक दूसरे का, क्यों नहीं रखेंगे, रखना चाहिए।
आप लोग भी ख्याल रखेंगे उनका।
हमारे लोकप्रिय विधायक हैं, अपनी पार्टी के नेता हैं, अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो हम लोगों को जब जरूरत होती है तो हमारा सहयोग भी करते हैं। तो स्वागत है राजा भैया का, कहाँ उनसे कोई कुंठा है या कोई नाराजगी है, ऐसा कुछ नहीं है, कहीं कुछ नहीं है।
बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। UTTAR PRADESH सरकार में कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट रोहित के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.